नमस्कार दोस्तों मैं किस्सा बाजवला लेकर आया हूँ विश्व विख्यात लेखको की कहानियों का गुच्छा दोस्तों अगर हमारी कहानी आपको पसंद आए तो इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें तो आये बिना देर की शुरू करते हैं मास की कहानी कहानी का सिरिशक है गुलाब सिंग दीन और तारिक की जरूरत नहीं जब हम अमर अनंद की कहानी कहने चले हैं तब एक दिन और एक ही तारिक पकड़ कर क्यों चलें उसके घर में पिता था, मा थी, बहन थी वह पूरे घर का दुलारा था एक दिन की बात है वह बिमार पड़ा मान उसका खाना बिलकुल रोख दिया था पर उसका बार-बार कुछ खाने को मांगना छोटी सी बहन से न सहा गया बहन का जी न माना वह चुपकिस से गुड और चने चुरा लाई पर भाया को खिलाने चली यह बात और है कि उसके बाद भाया का बुखार और बढ़ा इसके लिए यह मा बाप का गुसा सहने को तयार थी पर भाई ने भी वह गुड चने की बात किसी को न बताई और बहन बताती ही क्यों खैर किसी तरह रोग बढ़ते बढ़ते खतम हो गया रोग गया और बहन की प्रेम की वह बाद सदा के लिए भाय के मन में च्छप गई एसी एक नहीं अनेक बातें बहन की, मा की, पिता की उसके मन में च्छपी थी वो कभी उनसे लड़ता जगरता भी पर आखों के आशू और मन के रंग उसके अंतस पर छपी तस्वीरों को न धो सके, न धुंधला सके एक दिन एसी हवा बही की मुर्जाय हुए मनों में भी नई जान आ गई एक हवा एसी होती है जो मुर्जाय हुए पौधों में ताजगी ला देती है और एक हवा एसी होती है जो मुर्दा मन मनुश्यों में नई उमंग भर देती है ये उमंगों वाली हवा थी बड़ा मारी जुलूस निकला कौमी ज़ंडे का जुलूस था पर बाश्चाह का हुकम था कि जुलूस न निकले, ज़ंडा न निकले शहर में आतंग छा गया बड़ा जालिम थावा बादशा बड़ा आया बादशा क्यों निकले जुलूस क्यों निकले जण्डा भाई से बहन ने कहा बहन क्या कहती है उसने सुन लिया बहन फिर बोली कौन है या बादशा भाईया ने कहा हूँ होगा कोई बहन ने फुर तब तो जरूर निकले जुलुस, हम जरूर फैराएंगे अपना जंडा, देखते हैं कौन रोकता है हमें, जंडे के तयारी होने लगी, बहन ने अपने पुरानी उढ़नी फाड़ कर जंडा बना लिया, लाल हरा रंग भी चड़ गया, भाई ने उसे अपने खेलने के डंडे से बांध लिया, जंडा तयार था, अब भाई जंडा लेकर चला, बहन आगरास से बोली, अरे भाई जाते कहां हो, हम भी साथ चलेंगे, पर बहन बड़ी दूर जाना है, तुम ठक जाओगी, नहीं बहन, तुम नहीं जाओ, जुलुस कौन बनाएगा, तुम जंडा उठान हम जुलुस बना कर पीछे चलेंगे, नहीं बहन, तुम जुलुस में नहीं जाओगी, तुम एक काम करो, हमें रोली का तिलक लगा कर विदा करो, जैसे राजकुमारी अपने भाई राजकुमार को विदा करती है, बहन ने खुशी की किलकारी के साथ ताली बजाई, और दो भाई के चारोत्रफ वैसाही आभा मंडल देखकर वो बहुत खुश हुई भाई ने भाई के माथे पर तिलक लगाया, चावल बिखराये तब भाई ने बहन के पैर छुए और विदा ली भाई ने भाई के सिर पर हाथ फेरा और बलैयां ली अब वह जंडा लेकर चला, बहन दर्वाजे पर खड़ी देखती रह गई कहानियों की राजकुमारियां इसी तरह विदा करती थी और देखती खड़ी रह जाती थी दूर तक भाई के लहराती हुए जंडे को जाती हुए देखती रही वह बहु दूर जाने पर बादशाह के सिफाहियों ने जंडे वाले को रोका, वह न रुका और बादशाह के सिफाहियों ने गोली चला दी, वह गिरा, जंडा उसके हाथ में था गोलियां चल जाने पर किसी की हिम्मत नहीं थी की सड़क पर जाता और घैल को संभालता पर बहन ने उसको गिरते देख लिया था नजाने क्यों उसका दिल पहले सही कुछ धक-धक कर रहा था वह दोड़ पड़ी, अकेली दोड़ती जा पहुँची भाई खुन से लत्पत पड़ा था पुकारा भैया, भाई के प्राणों मानों या अम्रितवानी सुनकर लोट पड़े बोला तू आई है या जंडा ले बहन ने जंडा ले लिया, पर भाई चला गया बहन रोई, पर जंडा हाथ में लिये रही बादशाह के सिपाही मानों गढ़ जीत कर चले गए थे कहानी कहा की है, किस की है, हम क्या बतावें या फ्रांस की राज करांती की हो सकती है या रूस की राज करांती की हो सकती है या हिंदुस्तान की सन 42 की करांती की भी हो सकती है क्योंकि या घटना चिरंतन है, अनन्त है या जैसे पिरिस में मासकों में वैसे जब्बलपूर में भी हो सकती है तो क्या उस्वीर बालक का नाम गुलाब सिंग हो सकता है धन्यवाद